बहुत छोटी सी उम्र से ही व्यक्ति के भीतर समझ विकसित होने लगती है, किंतु सोच विकसित होने में उसको एक बहुत लंबा फासला तय करना होता है। धीरे धीरे बहुत सारे संघर्ष और अनुभव देखने के बाद में व्यक्ति की सोच एक नए प्रकाश की ओर जा पाती है। किंतु गुरु, जब हम इस शब्द की महिमा का वर्णन करते हैं तो ये समझ आता है कि सोच और समझ दोनों को ही जीवन में समानांतर तौर के ऊपर कोई विकसित करता है तो वो है गुरु। जब व्यक्ति प्रथम स्वतंत्र सांस इस जीव जगत में लेता है तो उसको माँ के आंचल की नेह की वर्षा प्राप्त होती है और वहीं प्रथम सुख की वो अनुभूति करता है। अगर हम बारह ही भावों के भीतर देखें तो द्वितीय केंद्र चतुर्थ भाव जो कि माता के साथ में भी जुड़ा हुआ है और वो मानसिक सुख के साथ में भी जुड़ा हुआ है। माँ की छाया और उनके वात्सल्य के साथ में ही व्यक्ति जीवन के प्रथम सुख को प्राप्त कर पाता है और वहीं से जीवन को एक नए स्वरूप में देख पाता है। तो वहीं पिता रूपी वट वृक्ष की छांव के भीतर बैठकर वो अपने पूरे जीवन को बहुत अच्छे से सजा पाता है, संवार पाता है, नए सपने देख पाता है। वो वृक्ष न जाने कितने आंधी, तूफान और वर्षा ऋतु के थपेड़े सहन करता है, किंतु उस बालक को जो अपने उस छांव के भीतर पल रहा है उसके ऊपर कोई भी आंच नहीं आने देता और उसके जीवन को एक नया स्वरूप दिखाता है। उसी तरह से स्कूल्स के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, कहीं पर हायर एजुकेशन लेते वक्त कई गुरु मिलते हैं जो जीवन का मार्ग प्रशस्त करने वाले होते हैं। आपको ये बताते हैं कि ये रास्ता गलत है और ये रास्ता बिल्कुल सही है, यहाँ थोड़ी सी ताकत लगानी होगी, किंतु जीवन एक नए स्तर को प्राप्त करेगा। जब भी हम कर्म कांड की किसी भी विधा की शुरुआत करते हैं तो वहाँ पर भी कहते हैं कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। मैं भी अपने जीवन में उतना ही कृतज्ञ हूँ जितना आप लोग हैं। मेरे पिता जो कि उस तरह से मेरे प्रथम गुरु भी रहे और ज्योतिषीय विद्या का जो पूरा ही मैंने आज तक इस स्तर के ऊपर चलने का साहस किया, वो भी उनके आशीष की छांव के साथ में ही प्राप्त किया। प्रत्येक समय वो यही कहते रहे और आज भी जब उनसे चर्चा होती है तो प्रथम पंक्ति उनकी यही होती है कि पहले जीवन को समझो, व्यवहार और ज्योतिष दोनों एक साथ में चलते हैं। और जीवन में जब उनकी छांव प्राप्त होती है, वो प्रत्येक गलती के ऊपर आपको टोकने वाले होते हैं और आपको समझाने वाले होते हैं। तो हम एक विश्वास के आधार पर चलते हैं, हम अपने कर्म को और अच्छे से संजो पाते हैं। प्रत्येक दिन ये समझ विकसित होती चली जाती है कि किस रास्ते के ऊपर चलना है और अपने व्यक्तिगत जीवन में नैतिकता को कितना आधार बनाकर रखना है। मैं कई बार मन के भीतर एक बोझ भी महसूस करता हूँ जब आप लोगों के द्वारा कमेंट्स को या फिर मैसेजेस को पढ़ता हूँ। व्यक्तिगत जीवन में जब लोगों से मुलाकात होती है ज्योतिषीय विश्लेषण के माध्यम से, तो आप अनायास ही गुरु शब्द का प्रयोग हम जैसे अदने से लोगों के लिए भी कर लेते हैं।
गुरु शब्द एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और हमारे जैसे साधारण लोगों के लिए उस जिम्मेदारी को उठाकर रखना संभव नहीं। मेरे नाम को आपने सम्मान दिया, हमारे जैसे लोगों के नाम को आप सम्मान देते हैं, उसके साथ में जीवन है। हम बारंबार आप सभी के प्रति कृतज्ञ हैं, नतमस्तक हैं, किंतु गुरु जीवन के भवसागर से पार उतारने वाला एक माध्यम है। गुरु वो रास्ता है जिसके ऊपर चलकर व्यक्ति अपने जीवन की शीर्षस्थ स्थितियों को प्राप्त करता है। जब हमारे जीवन की नाव कितनी ही मझधार के भीतर फंसी हो, गुरु वो पतवार है जिसके रास्ते उन तूफानों को भी हम पार करके आगे बढ़ते चले जाते हैं। इस शब्द का महत्व समझना आवश्यक है, इस शब्द का आकल्पन समझना आवश्यक है। ये शब्द कितनी गहरी जड़ों के साथ जीवन में रहता है, ये समझना आवश्यक है। जब भी गुरु पूर्णिमा आए, एक बार आप पीछे मुड़कर देखें जरूर जीवन के अंदर, न जाने कितने शिक्षकों की भूमिका के साथ में ये जीवन एक नया आधार ग्रहण करता है। और जब भी हम अपने जीवन में किसी को भी गुरु चुने, उसके प्रति पूरी श्रद्धा रखें और वो जिम्मेदारी जब गुरु उठाता है तो उसके साथ आश्रित होकर हम जीवन को एक नया मार्ग दे पाते हैं। तो ये सारी ही नेह की वर्षा गुरु के द्वारा हमको प्राप्त होती है। हम भीतर संतुष्टि प्राप्त कर पाते हैं। जब महत्वाकांक्षाएं व्यक्तिगत जीवन में स्वार्थ के साथ में अपने शीर्ष को लेकर जीवन में कहीं न कहीं परेशानियों को खड़ा करती है, तब गुरु फिर से एक बार आकर कहता है कि नहीं, ये तुम्हारा मार्ग नहीं है, कहीं और चलना है और तुम गलत रास्ते के ऊपर चल पड़े हो। मैं इस रविवार के दिन आप सभी को गुरु पूर्णिमा महोत्सव की हृदय की अनंत से शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। और यहाँ dainik rashifal जो कि 5 जुलाई के साथ में चलेगा लेकर हाजिर हुआ हूं। चंद्रमा आज पूरे ही दिन धनु राशि में विराजमान रहेंगे। सूर्यदेव 19 अंश की व्यवस्थाओं के साथ में गमन कर रहे हैं। आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष अपने पूर्णाहुत स्तर की ओर अग्रसर है, तो वहीं शिव पूजा और उनकी आराधना से सरोवर महीना अगले दिवस से शुरू हो जाएगा। यहाँ हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। चंद्रमा आज पूरे दिन भाग्य भाव के भीतर जब विराजमान रहेंगे तो आपके लिए इस दिवस विशेष के अंदर जो भी रुके हुए और अटके हुए कामकाज थे, वहां पूर्णता की एक स्थिति बनती हुई नजर आएगी। नौकरी पेशा जीवन में जो छोटे-छोटे व्यवधान आपको बारंबार सता रहे थे, उससे मुक्त होकर भी आप बढ़ने का कार्य आसानी के साथ में कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि व्यर्थ का पराक्रम दिखाने से बचें और वहीं किसी भी गुरु से आपने दीक्षा प्राप्त की है तो उनके सानिध्य की अपेक्षा और आशा जरूर आपको आज के इस दिवस में रखनी चाहिए। गुरु के द्वारा दिए गए मंत्र का जाप भी अवश्यंभावी स्तर के ऊपर आप करते चले जाएं। गृहस्थ जीवन के साथ सुखपूर्ण स्थितियां रहेंगी तो वहीं आध्यात्मिक चिंतन से सरोबार जीवन निरंतर एक नई गति को लेकर चलने वाला होगा। कर्मशीलता के प्रमाण जो आपने अपने जीवन में स्थापित किए हैं, अब वो आपको एक निर्बाध गति यहां देते हुए नजर आ रहे हैं। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में अगले पूरे ही हफ्ते की कोई प्लानिंग आप करना चाहते हैं, उस आधार पर भी इस समय को आप खुद के लिए सम्यक स्तर में लेकर चल सकते हैं। चर्चा वृषभ राशि की। सर्वप्रथम यहाँ वाणी संबंधित कार्यों के ऊपर नियंत्रण की आवश्यकता आपको रहेगी। रिएक्टिव अप्रोच से आज आपको यहाँ बचना चाहिए और वहीं जो विदेश के साथ में जुड़े हुए कामकाज की स्थितियां होती है वहां पर भी आप ये स्पष्ट संकेत मानकर चलिएगा कि अनजान व्यक्ति के साथ किसी भी डील को फाइनलाइज करने से हम बचें। विश्वास और आत्मविश्वास जीवन का एक महत्वपूर्ण आधार है और जब उसमें थोड़ी सी भी कमी महसूस हो तो अपनी रफ्तार को कम करके रखना चाहिए। डिसाइसिव मोमेंट्स के ऊपर जल्दबाजी दिखाने से भी आप पूर्णतया बचकर चलें। तो वहीं शिक्षा संबंधी अंतराल पर भी थोड़ी सी कठिनाइयां और चुनौतियां आपको महसूस हो सकती है, तो इसी वजह से डिस्ट्रैक्शन ड्रिवन अप्रोच जहां पर भी दिखाई दे खुद की थोड़ी सी दूरी वहां से बनाकर रखें। स्थायित्व संबंधी कामकाज में महत्वपूर्ण निर्णय लेने से आप यहां थोड़ा सा रुक कर चलें। तो वहीं पर कुटुंबीजनों के साथ में जो भी कंफ्यूजन्स आपके लिए रह रहे थे तो उनमें क्लैशेस की संभावना कहीं पर भी दिखाई दे तो आप अपनी रफ्तार को बढ़ाने का प्रयास बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मिथुन राशि, सर्वप्रथम व्यापारिक जीवन के अंदर ये दिवस विशेष आपके लिए श्रेष्ठतम स्थितियों को लेकर आ रहा है। अपने कामकाजी जीवन को जितना अधिक आप समय देंगे उतना ही खुद के लिए लाभ की प्रवृत्तियों को लेकर चलने वाले होंगे। जहां पर भी समस्याएं थी एकांत में बैठकर उसके समाधान के बारे में आपको व्यापारिक जीवन में जरूर विचार करना चाहिए। कई बार व्यक्ति व्यापारिक जीवन में सलाहों से भरपूर स्थितियों के साथ चलता होता है, जो भी उसके साथ में कार्यरत व्यक्ति विशेष है उसको सलाह देता है, किंतु आपका अनुभव सबसे अधिक है उस व्यापार के अंदर, क्योंकि जड़ें आपके साथ में जुड़ी हुई है। इसी वजह से एकांत में सारी ही स्थितियों का आकलन फिर से जरूर आपको करना चाहिए। ये एक बात पर आप गौर कीजिएगा। तो वहीं पर जो कर्म के सिद्धांत के साथ में चल रही स्थितियां होती है, यानी कि आप जिस कर्म के पथ पर चल रहे हैं उससे विचलित होने का प्रयास बिल्कुल भी न करें। भावनात्मक तौर के ऊपर निर्णय लेने से बचें। कुल जमाजोड़ आपके लिए आर्थिक स्तर के ऊपर लाभ रहेगा। नौकरी पेशा जीवन में इस अवकाश के दिन आप घर परिवार को बहुत अच्छे से समय दें और सारी ही चर्चाएं जो मन के भीतर उलझनों को लेकर आ रही है उसको सुलझाने का प्रयास भी आप यहाँ जरूर करने वाले रहें और अपने गृहस्थ के स्वास्थ्य के प्रति ज्यादा सजग रहने का कार्य आपको करना चाहिए। किसी भी तरीके के ऋण की ओर से आपको परेशानियां चल रही थी, किसी व्यक्ति की मदद की थी और अब वो रुपया पैसा अटक गया है, तो ये ऋण संबंधी परेशानियां हुई, उसका सॉल्यूशन आपको खुद को ही खोजना होगा और कहीं ना कहीं एक तकाजा करने की ओर जरूर आपको बढ़ना चाहिए। कर्क राशि, सर्वप्रथम यहाँ खर्चों के ऊपर नियंत्रण की दरकार आपके लिए पूर्ण रूपेण बनी रहेगी, इस बात पर आप गौर करके चलिएगा। और वहीं जो शत्रु आपको परेशान कर रहे थे वहां से भी सॉल्यूशंस मिल सकते हैं। भाग्य के साथ संघर्ष बने हुए हैं, किंतु इच्छा शक्ति की कमी दूर दूर तक भी नहीं है। मन को किसी भी नकारात्मक सोच के साथ रुग्ण करने से आपको बचना चाहिए। और वहीं पर फैसिनेटेड अप्रोच जो कई बार जीवन को एक नई दिशा देती है, जो कि गलत है, उससे भी स्वयं को सावधान रखने की आवश्यकता आपके लिए पूर्णतया यहाँ पर रहने वाली है। जीवन में पुरुषार्थ का महत्व बहुत ज़्यादा है, तो जहाँ पर भी आप नकारात्मकता का सामना करें, अपने संपूर्ण पुरुषार्थ के साथ में उस कार्य की ओर गतिमान होने की स्थितियों को भीतर तक ज़रूर उतरने दें आप। और साथ में ही ये भी ध्यान रखिएगा कि जो हमारी क्षमताएं हैं उसका आकलन करके ही हमको अपने कामकाजी जीवन में बढ़ना चाहिए। किसी भी तरीके के गलत स्तर के ऊपर जो कमिटमेंट होते हैं उससे आप जितना बचेंगे। गलत स्तर का अर्थ यह है कि आपने जो कैलकुलेशन की है वो यथार्थ के साथ में कितनी चल रही है, इसको बहुत ज़्यादा गौर करके चलने की आवश्यकताएं यहां रहेंगी। सिंह राशि, सर्वप्रथम यहां आप देखिए कि आपकी जो क्षमताएं हैं जीवन की और जिनके साथ में आप चल रहे हैं, जो आपने अपने अनुभव के साथ में जिस कैलिबर को अपने भीतर जगह दी है उसको बहुत अच्छे से लेकर चलिएगा। भाग्य का सहयोग रहेगा। व्यापारिक जीवन के अंदर जो धोखे आपको लंबे समय से मिल रहे थे या कामकाज बारंबार आपके टलते चले जा रहे थे, व्यवस्थित स्तर के ऊपर वहां पर भी आपके लिए एक पॉजिटिव फ्रेम उपलब्ध रहेगा। यहां से कोई भी ऐसी नकारात्मक स्थिति मौजूद नहीं है। संतान पक्ष के साथ में जो भी छोटे-छोटे विद्रोह बने हुए थे, जो परेशानियां बनी हुई थी, उससे भी बाहर निकलने का रास्ता स्पष्ट तौर पर आपके लिए दिखाई दे रहा है। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में अगर आपको प्लानिंग नए स्तर के साथ में करके चलनी है तो उस स्तर के ऊपर भी आप पूरी ही एग्जीक्यूशन के प्रोसेस को लिखित रूप में अपने सामने रख सकते हैं कि अगले पूरे ही सप्ताह हम किस तरह अपने कामकाज को बढ़ाने वाले होंगे। माता और पिता के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता रहेगी, तो वहीं गुरु पूर्णिमा के दिन अपने गुरु का आशीर्वाद लेकर उनके द्वारा दिए गए मंत्र का जाप करके ही अपने कामकाज की ओर बढ़ना चाहिए, जिससे कि कर्म में और ज्यादा आस्था प्रज्वलित होती चली जाए।
कन्या राशि के लिए इस दिवस विशेष के अंदर जो आपके कामकाजी जीवन की स्थितियां हैं उसमें अव्यवस्थित तौर की स्थितियां कहीं पर से भी निकल कर आती है तो आप ये गौर करके चलिएगा कि हम उसको सुधारने का प्रयास जरूर करें। वहीं कम्युनिकेशन के ऊपर नियंत्रण स्थापित करके चलना चाहिए। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है और स्वभावगत स्तर के साथ में जो गुण मौजूद हैं उसको किसी और के प्रभाव में हम गौण करने वाले नहीं रहें। नौकरी पेशा जीवन के अंदर कोई भी नया ऑफर फैसिनेशन के साथ में निकल कर आता है तो ये जरूर ख्याल रखिएगा कि निर्णय में त्वरित गति दिखाने से हमको बचना चाहिए। शिक्षा संबंधी अंतराल में जो डिस्ट्रैक्शन चल रहे थे उसमें और अधिक बढ़ोतरी आपके लिए हो सकती है, इसी वजह से वहां पर भी एक स्थिरता की आवश्यकता आपके लिए रहने वाली रहेगी। चर्चा तुला राशि की। सर्वप्रथम यहां गौर करने की आवश्यकता यह है कि पराक्रम में जो वृद्धि रहनी चाहिए वो निरंतर तौर के ऊपर बनी हुई है आपके लिए, और वहीं जो भाग्य का सहयोग रहना चाहिए वो भी यहाँ है। व्यापारिक जीवन के अंदर आप किसी भी कामकाज के अंदर एक नयापन लेकर आना चाहते हैं, उस आधार पर भी खुद को एक नई गति दे सकते हैं। और स्वयं के जीवन में अनुशासन को स्थापित करने के लिए रविवार को आपने ध्येय के रूप में ले रखा था, तो यहाँ अब लापरवाही नहीं हो, हम अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग भी रहें। रेगुलर रूटीन के अंदर योग, ध्यान, प्राणायाम या कोई भी एक्सरसाइज के रूटीन को लेकर चलना है तो उसको हम अपने जीवन में बहुत अच्छे से जगह जरूर दें, हैबिट के अंदर लेकर आने का प्रयास करें। महत्वाकांक्षाओं के ऊपर नियंत्रण रहेगा तो वहीं आकस्मिक धन लाभ के सिरे आज स्थापित हैं। कोई भी कामकाज आप करते हैं तो वहां इंस्टेंट फाइनेंशियल गेन व्यापारिक जीवन में आपके लिए हो सकता है। और साथ में ही दोस्तों के साथ किसी कामकाज की शुरुआत आपने की है, छोटे-छोटे व्यवधान आ रहे थे तो आज उनके साथ में एक मीटिंग करें और उन व्यवधानों को किस तरह से दूर लिया जा सकता है उसके बारे में जरूर विचार आपको करना चाहिए। वृश्चिक राशि, कामकाजी जीवन के अंदर जो छोटी-छोटी परेशानियां आपको परेशान कर रही थी और इंस्टेंट बेस के ऊपर आपको डिस्टर्ब करने वाली भी थी, सर्वप्रथम यहां पर आप गौर कीजिएगा कि उन परेशानियों से आपको समाधान मिल सकते हैं। यानी कि आप देखें कि बड़ी ही इंडस्ट्री के आप मालिक हैं या छोटा सा व्यापार आप चला रहे हैं या एक मध्यम दर्जे का व्यापार चला रहे हैं, नौकरी पेशा जीवन में एक पूरी ही टीम को लेकर चल रहे हैं, कभी मशीनरी को लेकर फॉल्ट आ रहे थे, कभी लेबर को लेकर दिक्कत थी, कभी ऐसी ही कोई और दुविधाएं आपको परेशान करने वाली थी, तो वहां पर जागरूक रहकर जो प्रोएक्टिव अप्रोच रहती है वो आपको एक डेवलपमेंट देने वाली रहेगी। वाणी में रिएक्टिव अप्रोच को लेकर चलने से आप पूर्णतया बचने का कार्य कीजिएगा।
और वहीं रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में ये दिन आपके लिए नयापन लेकर आ रहा है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर जहां दूसरे लोग रविवार की स्थितियों का आनंद ले रहे हों, थोड़ा सा सुकून के भीतर हो, आप भी सुकून में रहें, किंतु साथ ही साथ में इस दिवस भी अपने कर्म की प्लानिंग करते रहें। कोई एक महत्वपूर्ण मेल करनी है या किसी व्यक्ति को एक इनफॉर्मल अप्रोच के साथ में कॉल करके हम उस पोजीशन को अपने पक्ष में झुका सकते हैं, तो उस आधार पर भी इस दिन को एक बेटर लेवल में लेकर चलिएगा। यानी कि अपनी अप्रोच में एक पॉजिटिविटी जरूर रखें। फ्लेक्सिबल अप्रोच जितनी रहेगी व्यापारिक जीवन में उतने ही फायदे यहाँ मिलते चले जाएंगे। विदेश संबंधी कोई भी कामकाज जो कि तकनीक के साथ में जुड़ा हुआ है, कहीं पर भी नएपन की आवश्यकता होती है तो उसके बारे में विचारशील जरूर रहिएगा। धनु राशि, यहां पर आप देखें कि जो आत्मविश्वास से लबरेज होने वाली स्थितियां होती है वो आपके लिए यहां पर बनी हुई है। आपके भीतर की ऊर्जा दूसरे लोगों को प्रभावित करने वाली भी रहेगी और जो कम्युनिकेशन के अंदर आपने सुधार किया है या जहां पर भी गलतियां हो रही थी उसमें सुधार करके आप आगे बढ़ रहे हैं। व्यापारिक जीवन, नौकरी पेशा जीवन में उसका बेनिफिट आपको मिल सकता है। गृहस्थ जीवन के साथ में सुधार के पूर्णकालिक संकेत यहां पर बने रहेंगे। कहीं पर भी छोटी सी बात की वजह से सेपरेशन जैसी पोजीशन सामने आने की तैयारियों के अंदर थी तो वहां पर भी आपके लिए सॉल्यूशन सामने आ सकते हैं। और वहीं पर मौसम जनित बीमारियों का ज्यादा ख्याल रखकर चलिएगा। कोई भी व्यक्ति विशेष के बारे में आपको भड़काया जा रहा है, उग्र किया जा रहा है, तो आप अपने मानसिक स्तर की सोच और समझ को जितना अच्छे से लेकर चलने वाले होंगे उतना ही अपने पटल को विकसित करने वाले रहेंगे। और छोटी-छोटी बातों को इग्नोर करके जो चलना होता है उस ताकत को भी भीतर तक बहुत अच्छे से महसूस कर पाएंगे। ये इस दिन की महत्वपूर्ण गतिविधि है। तो वहीं पारिवारिक जनों के साथ में अच्छा समय बीतता हुआ नजर आ रहा है। मकर राशि, सर्वप्रथम यहां पर आप ये देखिएगा कि जो खर्चों संबंधित स्थितियां होती है वो आपको परेशान कर सकती है, तो यहां इस बात पर गौर करने की आवश्यकताएं रहेंगी कि अनर्गल खर्चों से बचें और वहीं पर जो शत्रुवत स्थितियों के साथ ही साथ में कोई न कोई व्यक्ति विशेष जो आपसे दुराव रख रहा था उनसे मिलकर आपके खिलाफ कोई भी षड्यंत्र कर रहा है तो वहां पर भी सजग रहने की आवश्यकताएं हैं। किसी भी तरीके का ऋण देने और लेने से आपको यहाँ पर बचना चाहिए। आजीविका का कोई भी नया साधन आप विकसित करना चाह रहे हैं, एक मेन इनकम सोर्स चल रहा है, उसके साथ में ही एक पैसिव इनकम सोर्स आप जनरेट करना चाहते हैं, वहां पर भी प्लानिंग को आप लेकर चलिएगा। और वहीं शिक्षा संबंधी अंतराल में श्रेष्ठता बनी रहेगी, किंतु डिस्ट्रैक्शन जो कई बार रिलेशंस की वजह से आते हैं वो परेशान करने वाले नहीं हो, ख्याल रखें। पराक्रम दिखाने से बचें और वहीं पर जो कुटुंबी जनों के साथ में व्यवहारिक स्तर में सुधार आ रहा है उसको और अच्छे से आप डेवलप करते चले जाएं। यहाँ अगर मैं यहाँ कुंभ राशि की चर्चा करूं तो सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि जो लाभ की प्रवृत्तियां हमारे कामकाजी जीवन के भीतर रहती है वो एक नयापन यहाँ लेकर आ रही है और वहीं पर क्षमताओं के भीतर वृद्धि आपके लिए रहेगी। आकस्मिक तौर के ऊपर जो परेशानियां सता रही थी उसका सॉल्यूशन भी यहाँ प्राप्त होता हुआ आपको नजर आएगा। भाग्य का अपेक्षित सहयोग आपके लिए बना हुआ है। रचनात्मक क्षेत्र के साथ में आपका जुड़ाव है तो जो भी आपके गुरु रहे हैं उनका आशीर्वाद जरूर रहे। कला के क्षेत्र में भी जहां आपको मांझने का कार्य आपके गुरु ने किया है तो उनके नेह की वर्षा आप पर होती रहे, उनका आशीर्वाद पूर्णतया आपको मिले, ये भी प्रयास जरूर कीजिएगा। माता पिता के चरणों में शीश नवाकर ही कामकाज की आप शुरुआत करते हैं तो मन में एक संतोष भी व्याप्त रहेगा और अपने जीवन की जो एक तरह से स्थितियां आज तक पास्ट में रही है उसको देखकर, समझकर, गुरु के महत्व को जानकर मन में एक संतोष की स्थितियों को जरूर व्याप्त कीजिएगा। तो वहीं आध्यात्मिक चेतनाएं आनंद देने वाली रहेगी। संतान पक्ष के साथ जो भी दुराव बने हुए थे वहां पर भी आपके लिए कुछ समाधान सामने आ सकते हैं। मीन राशि के लिए इस दिवस विशेष के अंदर प्रबंधन संबंधी कामकाज में एक तीव्रता रहने वाली है। एकल स्तर पर कोई भी आप निर्णय लेते हैं वहां आपके लिए एक बेटर पोजीशन रहेगी और वहीं धनागमन की संभावनाओं से मैं यहां इनकार नहीं कर रहा हूं, किंतु आवक और जावक दोनों ही, आउटफ्लो और इनफ्लो दोनों ही एक लेवल के साथ में बने हुए हैं। तो जब भी इनफ्लो हो वहां एक कंट्रोल्ड अप्रोच रखें और आउटफ्लो को थोड़ा सा रोकने का कार्य भी हम जरूर करें, जिससे कि एक स्तर के ऊपर हम खुद को धन के साथ में संचित करने वाली स्थितियों में जा पाएं। और वहीं रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में आपके लिए एक बेटर प्रोस्पेक्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। पिता के साथ कहीं पर भी आपके रिश्तों में एक छोटे मोटे स्तर के ऊपर अनबन थी, झुकना और जीवन के अंदर उनकी स्वीकारोक्ति को और अच्छे से बढ़ाना हमारे सरलता के पैमानों को और ज़्यादा बढ़ाने वाला होता है, ये ज़रूर आप ख्याल रखें। तो वहीं नौकरी पेशा जीवन में परोक्ष तौर पर कोई भी ऑफर आ रहा है उसको पहचानने में ज़रा भी देरी नहीं करें आप। तो ये था 5 जुलाई 2020 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और आभार हृदय से एक बार फिर से अनंत गहराइयों से आप सभी को गुरु पूर्णिमा पर्व की अनेकों अनेक शुभकामनाएं।